तो दोस्तों YouTube अपने youtube creator award के लिए अपडेट लेके आया। आपको पता होगा कि अगर हम किसी भी माइलस्टोन को कंप्लीट करते हैं, जैसे एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं या फिर दस लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं, तो यूट्यूब हमको एक creator award देता है। तो दोस्तों यह जो अवार्ड था वो पहले इजीली मिल जाता था, हम सीधा अपने रिडीम्पशन कोड को डालते थे, उसके बाद हम उसको रिडीम करते थे, अपने शिपिंग एड्रेस डाल के उसको हम अपने एड्रेस पर मंगा लेते थे। लेकिन अब यहाँ पर ऐसा नहीं होने वाला। अगर आप अपने इस माइलस्टोन को कंप्लीट करते हो तो माइलस्टोन को कंप्लीट करने के बाद आपको दस रूल फॉलो करने पड़ेंगे। अगर आपका ये दस रूल आपका चैनल फॉलो करता है तब आपको यहाँ पर ये creator award दिया जाएगा। तो दोस्तों दस रूल को मैंने यहाँ पर अपने कॉपी में नोट कर लिया। तो यहाँ पर आपको एक एक करके बताता हूँ कि कौन कौन से रूल आपको फॉलो करने पड़ेंगे, जिसके बाद आप अपने अपने चैनल पर इस अवार्ड को ले सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला रूल है कि आपको पता हो कि अगर हम अपने चैनल पर एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं तो सिल्वर play button का अवार्ड दिया जाता है। उसके बाद एक वन मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं तो गोल्ड play button दिया जाता है, और अगर टेन मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं तो हमको एक डायमंड play button दिया जाता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक और अवार्ड है कि अगर हम हंड्रेड मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट करते हैं, मतलब दस करोड़ सब्सक्राइबर, तो हमको एक रेड डायमंड play button दिया जाता है। तो यहाँ पर ये इस तरह से आपको माइलस्टोन कंप्लीट करना पड़ेगा। और दोस्तों सेकंड रूल है कि आपको अपने चैनल पर लास्ट सिक्स मंथ में एक्टिव रहना पड़ेगा। मान लो कि अगर आपने अपने चैनल पर सिक्स मंथ से कुछ भी अपलोड नहीं किया है, जैसे कि अगर अभी आपका सब्सक्राइबर का माइलस्टोन कंप्लीट हो जाता है तो आपको पिछला सिक्स मंथ देखना पड़ेगा कि आपने कोई भी वीडियो अपलोड किया है कि नहीं, या फिर कोई भी पोस्ट कम्युनिटी पोस्ट किया है कि नहीं। अगर इस सब आपने किया होगा लास्ट सिक्स मंथ के अंदर तो आपको यह जो अवार्ड है वो दिया जाएगा। और दोस्तों तीसरा रूल है कि आपको अपने चैनल पर लास्ट 365 डेज में कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक नहीं होना चाहिए। मतलब कि अगर आपने अभी अपने चैनल पर कोई भी अवार्ड के लिए अगर आप रिडीम करना चाहते हो तो आपको देखना पड़ेगा कि पिछला 365 डेज में आपके चैनल पर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आया था कि नहीं। अगर मान लो कि सिक्स मंथ पहले कोई स्ट्राइक आया था और तीन महीना बाद वो हट गया, मतलब अभी आपके चैनल पर कोई भी स्ट्राइक नहीं है, तो क्योंकि अभी वो जो स्ट्राइक वो आपके चैनल पर इनेबल नहीं है, बट वहां पर लगभग सिक्स मंथ पहले आपके चैनल पर वो आया था, इसलिए आपको यह अवार्ड नहीं दिया जाएगा। आपको लास्ट 365 डेज में देखना पड़ेगा कि कोई भी स्ट्राइक आया हुआ या फिर नहीं। और दोस्तों चौथा रूल है कि आपको अपने youtube channel का जो भी टर्म्स ऑफ सर्विस है उसको कॉम्प्लियंस करना पड़ेगा, मतलब उसका अनुपालन करना पड़ेगा। जितने भी रूल यूट्यूब ने बनाए हुए हैं उसको आपको सबको फॉलो करना पड़ेगा। उस तरह से आपको अपने चैनल पर काम करना पड़ेगा, तब जाकर आप इस अवार्ड के लिए आप यहाँ पर ले सकते हो। और दोस्तों पांचवा रूल है कि you have not be suspended from YouTube partner program, मतलब कि अगर आपका कोई चैनल है, आपने उसको मोनेटाइजेशन के लिए अपने यूट्यूब के पास भेजा हुआ था, आपका चैनल मोनेटाइज हो चुका था, लेकिन बाद में अगर यूट्यूब ने उसको डीमोनेटाइज किया हुआ है तो आप अपने इस creator award के लिए नॉमिनेट नहीं हो सकते, या अवार्ड आपको नहीं दिया जाएगा। और दोस्तों छठा और इंपॉर्टेंट रूल है कि अगर आपका चैनल पहले टर्मिनेट हो चुका है या फिर अगर आपका जो चैनल है वह किसी ऐसे अकाउंट से लिंक्ड है जिसका कोई भी एक पहले चैनल था और वो टर्मिनेट हो चुका है, तो आपका जो creator award है वो नहीं दिया जाएगा। इसलिए कहता हूँ कि यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी एक ईमेल आईडी, अगर आप उससे अगर मल्टीपल चैनल चला रहे हो तो आप उसको किसी अदर ईमेल आईडी में ट्रांसफर कर लो। एक ईमेल आईडी से आपको एक ही चैनल बनाना, अगर आप बहुत सारे अगर चैनल्स बना ले तो सिर्फ एक ही ईमेल आईडी से, लेकिन अगर उस तरह से अगर एक भी चैनल अगर सस्पेंड हो जाता है तो उस ईमेल आईडी में जितने भी चैनल आपके कनेक्टेड रहेंगे सभी चैनल आपका टर्मिनेट हो जाएगा। तो इस तरह से अगर पहले अभी अगर हो चुका है और उस आईडी से अगर आपका अभी का चैनल अगर चल रहा है तो उससे आपको ये अवार्ड नहीं दिया जाएगा। आपको सबसे पहले उसको किसी अदर ईमेल आईडी में ट्रांसफर करना पड़ेगा, तब जाकर आप उसको अपने इस अवार्ड को ले सकते हो। और दोस्तों सातवां रूल है कि आपका जो कंटेंट है वो एकदम नीट एंड क्लीन रहना चाहिए। अगर आप कोई भी स्पैम कर रहे हो अपने वीडियोस में, कोई भी गलत चीज बता रहे हो, तो यहाँ पर यूट्यूब अगर इसको चेक करते रहता है। लेकिन अगर आपका जो चैनल है तो वो किसी दिन अगर ऐसा पकड़ा जाता है तो आपका जो अवार्ड है वो नहीं दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर यूट्यूब लगभग दस दिन तक जैसे ही आपका माइलस्टोन कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद यूट्यूब अपने आप आपके चैनल को वह रिव्यू करने लगेगा दस दिन तक। अगर उसको कुछ भी अगर गलती मिल जाता है तो सीधा आपको ईमेल कर देगा कि हम आपको यह अवार्ड नहीं दे सकते क्योंकि यहाँ पर आपने इस गलती को करा हुआ है। तो इस तरह से आपको अपने चैनल पर कोई भी स्पैम कंटेंट नहीं डालना, अपना सिर्फ ओरिजिनल कंटेंट आप डाल सकते हो। तो इस तरह से आपको यह अवार्ड मिल सकता है। और दोस्तों आठवां रूल है कि आपका जो कंटेंट है वो ओरिजिनल होना चाहिए। अगर आप अपने कंटेंट में किसी भी अदर कॉपीराइट कंटेंट का मतलब है अगर पहले से किसी ने कोई वीडियो अपलोड किया हुआ है और अगर आप उसका वीडियो लेकर अपने चैनल पर मिक्स करते हो या फिर किसी तरह से बहुत ज़्यादा यूज करते हो उसके वीडियोस का, तो आपके वो ओरिजिनल कंटेंट नहीं होगा। इस तरह से आपको वो अवार्ड नहीं दिया जाएगा। अगर आपने कोई भी फेयर यूज करते हो, जैसे छोटा छोटा क्लिप अगर अपने वीडियोज में यूज करते हो किसी अदर के वीडियोज का, तो इस तरह से आप वो फेयर यूज पॉलिसी में आता है, तो इस तरह से आपको अवार्ड मिल सकता है। लेकिन आप ज्यादातर अगर उन्हीं का वीडियो अगर यूज करते हो तो आपको इस तरह से अवार्ड नहीं दिया जाएगा। तो दोस्तों जैसे आप इन सब क्राइटेरिया को फॉलो कर ले तो आपका चैनल इस सब क्राइटेरिया से पास हो जाता है। उसके बाद आपको भेजा जाएगा आपके कोड को रिडीम करने के लिए। तो यहाँ पर यूट्यूब सबसे पहले आपको एक रिडीम कोड भेजेगा, आपके जो भी play button आपको मिलने वाला होगा। उसके बाद आपको करना है कि आपको youtube creator award का एक यहाँ पर वेबसाइट बना हुआ, उसमें आपको जाना पड़ेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जैसा आप जाते हो उसके बाद आपको जो भी कोड मिला हुआ उसको वहां पर आपको एंटर करना है। उसके बाद वहां से आपको सीधा प्रोसीड करना है। जैसे वहां से आप प्रोसीड करोगे उसके बाद वहां पर आपको शिपिंग इन्फॉर्मेशन डालना पड़ेगा, जहां पर आप उस सिल्वर play button या फिर जो भी अवार्ड को आप मंगवाना चाहते हो। उसके बाद दोस्तों वहां पर क्या होगा कि आपको अपने चैनल का स्पेसिफिक नाम डालना पड़ेगा, जो यहाँ पर आप अपने चैनल पर से खुद से मैनुअली सेट करना चाहते हो। अगर आपका चैनल का नाम कुछ और है और अगर आप play button में कुछ और ऐड करवाना चाहते हो तो वहां पर आप अपने से कोई भी एक नाम डाल सकते हो, तो वहां पर आपके play button में छप जाएगा। देन दोस्तों वहां पर आपको उसको ऑर्डर नाउ कर देना, फिर आपका जो भी अवार्ड हो जाएगा वो रिडीम हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हो सकता है कि आपको टैक्स आईडी पूछा जाए आपके अवार्ड को रिडीम करते समय, तो वहां पर उसका जरूरत इसलिए पड़ता है क्योंकि वहां पर कस्टम ऑफिस में कुछ रिक्वायर्ड होता है। तो अगर आपको पूछा जाता है तो आपको टैक्स आईडी कुछ वहां पर गूगल एडसेंस में मिलता है, तो आपको उसको वहां पर आपको फिल करना पड़ेगा। फिर दोस्तों जैसे आपका सब कुछ इन्फॉर्मेशन सबमिट हो जाता है और अपने अवार्ड को आप जब आप रिडीम कर लेते हो तो आपको लगभग दो से तीन दिन में आपके घर तक वह डिलीवर कर दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आपका जो जब वहाँ से वो शिपिंग होना स्टार्ट हो जाएगा तो वहाँ पर जो कंपनी के थ्रू आपको शिपिंग कराया जाएगा उसको वहाँ पर सबसे पहले वो आपको एक ईमेल भेजेगा और ईमेल में आपको एक ट्रैकिंग आईडी दिया जाएगा, जिससे आप वहाँ पर अपने अवार्ड को ट्रैक कर सकते हो कि कौन से जगह पर आपका जो अवार्ड है अभी कितना दूर तक अभी आ चुका है। जिस तरह से आप फ्लिपकार्ट या फिर अमेजन में ट्रैक करते होगे अपने ऑर्डर को।
उसके बाद दोस्तों जब तक वो अवार्ड को आपके तक डिलीवर किया जाएगा उस कंपनी के द्वारा, तो हो सकता है कि आपको बीच में कभी भी कोई भी एक डॉक्यूमेंट्स के लिए पूछा जाए, क्योंकि जब कस्टम्स के ऑफिस में वहां पर कुछ वेरिफिकेशन करवाना पड़ता है तो आपको वहां पर कुछ डॉक्यूमेंट्स के बारे में पूछा जाएगा, तो आपको उसको सबमिट करना पड़ेगा। नहीं तो अगर आप ऐसा नहीं करते तो हो सकता है कि आपका जो अवार्ड है वो रिटर्न हो सकता है। और दोस्तों जब अवार्ड आपके एड्रेस तक पहुंच जाता है उसके बाद अगर आप फिर भी अपने कंपनी में नहीं जाते उस अवार्ड को लेने के लिए, तो हो सकता है कि वह जो अवार्ड है वो रिटर्न हो सकता है या फिर खो सकता है। और अगर ऐसा हो जाता तो हो सकता है कि आपको वो अवार्ड नहीं दिया जाए, लेकिन अगर आपको फिर भी वो अवार्ड चाहिए तो उसके लिए आपको फिर से उसको परचेज करना पड़ेगा। मतलब वहां पर जो भी आपका अवार्ड है उसको खरीदना पड़ेगा कि आप जितने जिस तरह से आपका अवार्ड होता है, जिस तरह से सिल्वर play button है, डायमंड play button है, गोल्ड play button है, तो उस तरह से सबका एक प्राइस फिक्स किया गया। अगर आपका चैनल का माइलस्टोन कंप्लीट हो जाता है, आपका अवार्ड आते आते अभी आपको नहीं मिलता है, तो आप उसको एक बार परचेज कर सकते हो और अपने चैनल के लिए उसको मंगवा सकते हो। तो दोस्तों ये थे कुछ रूल जिसको अगर आपका चैनल माइलस्टोन कंप्लीट करने के साथ साथ अगर इसको फॉलो करता है तो आपके चैनल के लिए आपको कोई भी एक सिल्वर play button या फिर किसी भी तरह का एक अवार्ड दिया जाएगा। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक बार लाइक कर लेना, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।